Kelanchal Times, हर खबर पर हमारी नज़र।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Kelanchal Times और मैं हूँ नंदन झा। झारखंड में विधानसभा चुनाव की सरगर्मी अभी तेज हो चुकी है। सभी प्रत्याशी अपने अपने प्रत्याशी के चयन में अभी से लग चुके हैं, लेकिन जो लोग सिटिंग सीट है, अगर सिटिंग सीट की बात करें भाजपा में तो लगभग उनके टिकट तय है। इसी कड़ी में आज हम लोग देवघर के विधायक नारायण दास जी से हमारी मुलाकात हो रही है और इनसे जानने की कोशिश करेंगे पाँच साल जनता ने इनको दिया, पाँच साल में जनता के लिए इन्होंने क्या क्या कार्य किए देवघर। सर, पाँच साल जनता ने दिया, जनता के लिए क्या हुआ?
जिन सब सबसे पहले नंदन जी आपको मैं आभार व्यक्त करता हूँ। मैं पाँच साल नहीं बल्कि दस साल से विधायक बना हूँ और मेरे लिए काफ़ी गौरव की बात है कि 2014 में पार्टी ने मुझे टिकट दिया। भारतीय जनता पार्टी यहाँ से कभी चुनाव लड़ती नहीं थी। यह सीट गठबंधन में जाता था, जिसके कारण संगठन कभी चुनाव नहीं लड़ती थी। 2014 में जब पार्टी ने टिकट दिया तो पूरे क्षेत्र में एक हवा फैली कि पार्टी ने एक अच्छा काम किया है और एक गरीब कार्यकर्ता को टिकट दिया है, जिसके पास 200 रुपया मिठाई खिलाने का नहीं था। मैंने लगातार जनता की सेवा की, कार्यकर्ताओं के दुख दर्द को अपना दर्द समझा और 2019 में जब पार्टी ने पुनः मुझे टिकट दिया तो मैं लोगों के बीच इसी सवालों के साथ गया कि यदि आपने कुछ कहा और हमने नहीं किया है सो बताइए। सारे लोगों ने कहा कि नहीं, आपसे जो डिमांड हम लोगों ने किया वो पूरा किया है। और मैं राजनीति नहीं जानता हूँ, मैं सेवा के भाव से पार्टी में आया हूँ। और यही कारण है कि 10 साल बीतने के बाद भी कार्यकर्ताओं का हुजूम, कार्यकर्ताओं का जनसैलाब, लोगों का प्यार और हर दरवाजे तक नारायण दास की पहुँच हुई है। ये विशेष उपलब्धि है। और किसी भी कोने में आप जाइए, चाहे सत्ता पक्ष हो चाहे प्रतिपक्ष के लोग हों, आप किसी से अगर पूछेंगे तो लोग कहेगा कि नारायण दास से बेस्ट चेहरा कोई नहीं है, क्योंकि आज तक मैंने किसी को कष्ट नहीं दिया। मेरे अंदर प्रतिशोध की भावना नहीं है। एक गरीब घर में पैदा लिए, गांव और गरीबी देखे, सूरत जैसे शहर में हमने वॉचमैनी किया, दिल्ली में हमने चौकीदारी की, वक्त पड़ा तो ठेला ठेला भी, और पार्टी के गतिविधि के साथ में चलते रहा। और कोयरीडीह जहाँ मेरा गांव है वहाँ शाखा लगती थी और क्लास छः से ही मैं बाल स्वयंसेवक के रूप में शाखा जाता था।
और यही कारण है कि मैं निष्ठा के साथ, राष्ट्रवाद विचारों के साथ, लोगों के दुख दर्द को अपना दुख दर्द समझने वाला पहला जनप्रतिनिधि हूँ और लोग हमको, हम पर विश्वास करते हैं और ये कहते हैं, अरे देवघर में नारायण है ना, नारायण है तो अपना आदमी है। तो मेरा ऐसा मानना है कि लोगों का प्यार, स्नेह, अपनापन और जहाँ तक काम की बात है, मेरा काम भी बोलता है। लोकसभा चुनाव के पहले हमने 40 पुल पुलिया सड़क का शिलान्यास किया। अभी लगातार अभी लगातार सड़कें बन रही हैं, उनका शिलान्यास मैं कर रहा हूँ।
पाँच साल में कितना हुआ?
आए दिन लगातार दो तीन पुल हो, सड़क हो, बिजली की व्यवस्था हो, मेडिकल की सुविधा हो। अब बाबा वैद्यनाथ नगरी है जहाँ ऋचाएँ गूंजती हैं, स्वमय प्रार्थनाएँ होती हैं, हमेशा शिवघोष का नारा लगता है। और आपको पता होगा कि कुछ दिन पहले मेरे प्रयास से रघुवर दास जी की सरकार थी, तो मैंने संस्कृत बाबा वैद्यनाथ संस्कृत विश्वविद्यालय को ध्वनि मत से पारित कराया था। आज उसकी ज़मीन खोजी जा रही, खोजी गई है और ज़मीन भी मिल गया है, डीपीआर बन रहा है। तो देवघर के लिए बड़ी बात है। मेरे द्वारा बायोडाइवर्सिटी पार्क का आना, उच्च स्तरीय पुल का निर्माण होना, अब ये बाबा साहब भीमराव अंबेडकर पुस्तकालय है जहाँ मैंने तीसरी मंजिल दिया है और हिंदुस्तान में एक ऐसा पुस्तकालय है कि 24 घंटा सेवा देती है जहाँ बच्चे पठन पाठन करते हैं। तो शिक्षा के प्रति, पानी की चिंता, स्वास्थ्य की चिंता, सड़क की चिंता, पुल की चिंता, लोगों के दुख दर्द को समझने वाला विधायक देवघर को मिला है। और मैं अगर ऐसे ही भाव से लोगों के साथ खड़ा हूँ तो मैं समझता हूँ कि लोगों ने जो जिम्मेवारी दी है उसका यदि मैं निर्वहन कर पा रहा हूँ तो यही मेरी ताकत है।
इस बार पुनः चुनावी मैदान में जाएँगे, अभी से तैयारी चल रही है। इस बार का मुद्दा क्या लगता है, इस बार का क्या मुद्दा है?
लोगों का विकास, लोगों के दुख के साथ खड़ा रहना, लोगों को मूलभूत सुविधा देना, छात्र हित में बात करना, किसानों के साथ रहना, पानी की समस्या का निदान करना, सड़कें बनवाना और जो भी सरकार से आए दिन आप विधानसभा में देखते हैं कि देवघर के मुद्दे के ऊपर मैं कितना गंभीर रहता हूँ, क्योंकि देवघर जो है वो झारखंड की सांस्कृतिक राजधानी है। दूसरे युग में कहिए आपकी देश की दूसरी धार्मिक राजधानी है। और देवघर में क्या नहीं आया? देवघर में बहुत कुछ आया और देवघर में बहुत कुछ आएगा। विकास एक प्रक्रिया है और प्रक्रिया के साथ हम लोग खड़े रहते हैं। लेकिन जो भी आदमी आता है, अगर कहीं बीस आदमी है और उन्नीस आदमी अगर मेरा नहीं है और खूब तर्क हो रहा है। और लास्ट में अगर उस उन्नीस आदमी से अगर पूछेंगे आप कि अच्छा बताइए, तुलना कीजिए कि कौन अच्छा आदमी है तो वो भी आदमी कहेगा कि नारायण दास बहुत अच्छा आदमी है, जो लोगों के साथ खड़ा रहता है, दिन रात चलने वाला आदमी है, दिन रात हमारा कभी फ़ोन ऑफ़ नहीं होता है, हम हमेशा खड़े रहते हैं लोगों के लिए। नहीं तो जनप्रतिनिधि ऐसा देवघर को मिलता था कि शाम होता था और दुनिया उनकी मस्त हो जाती थी, लेकिन नारायण दास तीन बजे भोर, चार बजे भोर, पाँच बजे भोर तक शादी है, श्राद्ध है, बीमारी है, अगड़म है, बगड़म है, लोगों के यहाँ जाना है, कथा है, चौपहरा है, हर प्रकार से हमारी, हमारे अंदर सेवा का भाव है। और यही सेवा का भाव देख के तीसरी बार यहाँ की जनता मुझे प्रचंड बहुमत से जिताएगी, ये मेरा मानना है।
लास्ट सवाल, देवघर जिला में जो आपकी कमेटी है, भाजपा कमेटी में ज़्यादा मतभेद देखने को मिला, इसको कैसे दूर करें?
नहीं, देवघर ज़िले में भाजपा कार्यकर्ताओं में मतभेद नहीं है। इसके पहले हम ही जिलाध्यक्ष थे
हाँ।
और अपने जिलाध्यक्ष के कालखंड में मैंने जो काम किया, प्रधानमंत्री जी का आगमन हुआ, गृह मंत्री जी का आगमन हुआ, राष्ट्रीय अध्यक्ष का आगमन हुआ, प्रदेश कार्य समिति की बैठक जो आज भी चर्चा का केंद्र है कि जिस प्रकार मैंने कराया, उसकी आज भी चर्चा होती है। बूथ कमेटी झारखंड में सबसे पहले देवघर जिला का बना और प्रदेश के द्वारा सत्यापित हुई। प्रदेश ने भी माना कि देवघर जिला सबसे आगे है। कार्यकर्ताओं में कहीं जो भाजपा का कार्यकर्ता है उसमें कहीं किसी प्रकार की बात नहीं है। जो भाजपा को नहीं समझ पाता है वो भाजपा से बड़े नेता हो जाते हैं, लेकिन जो भाजपा के सिद्धांत के साथ भाजपा क्या है, हम लोग एक जमाना था जब चलते थे तो चार पाँच आदमी ही थे यहाँ, लोग कहता था ये सब क्या है।
उनमें
आज काम करते करते दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी भाजपा बनी है और नारायण दास एक डंडा और झंडा के नीचे हमेशा रहा है। यही कारण है कि मैं हमेशा कहता हूँ कि देवघर में एक नारायण दास है जो पार्टी में आयातित नहीं है, पार्टी के साथ है, पार्टी के निष्ठा के साथ है, पार्टी के विचारधाराओं के साथ है और पार्टी का जो भी डिसीजन होगा मैं सर आँखों पर लूँगा।
पार्टी का जो भी निर्णय होगा वो मेरे सलाखों पर होगा। नारायण दास ने देवघर विधानसभा का विकास किया है, चाहे शिक्षा हो, सड़क हो, पानी हो, बिजली हो, बड़े कार्य, विश्वविद्यालय की स्थापना हो, संस्कृत विश्वविद्यालय का, अनेकों कार्य किए, बड़े फ्लाईओवर देवघर में बनवाए। इसलिए नारायण दास को यहाँ की जनता पूजती है। हमें सिर्फ विकास करना आता है, हम विकास के लिए लोगों के बीच फिर जाएँगे, क्योंकि हमें सिर्फ विकास करना है, हमें बाहरी बातों पे नहीं रहना है। विकास मुद्दा हुआ और इस बार फिर से विकास के मुद्दे को लेकर जनता हमें तीसरी बार प्रचंड वोट से जिताकर झारखंड विधानसभा में भेजेगी। धन्यवाद।
Kelanchal Times, हर खबर पर हमारी नज़र।